कंडीशनल स्टेट्मेंट जावा कैसे इसको डिमन्स्ट्रेट करते हैं ठीकिशनल स्टेट्मेंट का मतलब यह होता है जैसे आपने अभी अपने प्रोग्राम किसके तुरू देखा आप टेनरी अपरेटर का बहुत बड़ा लिम्मिटेशन है जैसे कोई कि रिख सकते हैं जैसे कि कोई करी कंडीशन बुई हुई या कोई कंडीशन पॉर्स होई से हम सिर्फ सिंगन्री लिख सकते हैं लिख लो conditional statement क्या होता है it is used to solve condition based program condition based program using if statement and else statement इसके लिए अपने को if or else जोना statements का use करना होता है if statement provide separate block label statement to write code after true condition condition यदि आपका true हो गया उसके बाद यदि आपको जो भी code लिखना है वो आप किसके अंदर लिख सकते हैं if statement के अंदर लिख सकते हैं else statement provide separate block block label statement यदि आपका इसके अंदर लिख सकते हैं यदि आपका condition true होता है तो आप if का यूज कर सकते हैं else is the dependent statement else एक ऐसा statement होता है else is the dependent statement why if statement जो else होता है वो एक dependent statement होता है किसका dependent statement होता है if का यदि आप if के बाद ही आप else लिख सकते हो अकेले आप else नहीं लिख सकते हो लेकिन if को आप अकेले भी लिख सकते हो if दो तरीके से लिखा जा सकता है इसके बाद हम कितने तरीके से if else लिख सकते हैं वो सी चीज़े हम इसके सकते हैं अब हम बोलते हैं कि type of conditional statement को हम कितने तरीके से लिख सकते हैं पहला simple if जैसे आपको किसी भी program में ऐसी requirement आगे कि भई सिर्फ हमें condition true पे ही काम करना है we want to work only true condition not in false condition तो ऐसे cases में आप simple if का use भी कर सकते हैं simple if मतलब सिर्फ अकेले if रहेगा else नहीं रहेगा जैसे आगे जब java में आप connectivity का code लिखोगे तो वहाँ पर आपको ऐसा condition लगाना है यदि server से connectivity हो जाती है तभी आपको programming करनी है otherwise नहीं करनी है तो बहुत पर ऐसे scenarios आएंगे जहाँ पर आपको सिर्फ condition true पे ही काम करना है सिर्फ एक ही end पे काम करना है तो ऐसे case में आप simple if का use कर सकते हैं ही any fan के अदर क्या होगा आपको यहाँ पर condition देना है कि condition जो भी है आपका true है तो आपको स्दों के आपको ब्लॉक लिखना यहाँ पर आपको programming को नहीं है और दूसरा आपका कहराएगा एसरे एक म depress missed कंडिशन ने दिए आपकी फॉल्स होती है तो आपको यहां पर प्रोग्रामिंग लिखना है इस तरीके से आप स्टेट्मेंट्स दे सकते हैं तो जैसे आपको नामली जो प्रोग्राम्स हैं जो हमने अभी टर्नरी ऑपरेटर्स के थुरू किये हुए हैं उन सभी प्रोग्राम्स को आप इफ हैल्स से कर सकते हैं Ternary operators जो होता है, वो if-else का ही एक substitution होता है कि जो work हम if-else से कर सकते हैं, वो work हम ternary से कर सकते हैं जो work हम ternary से कर सकते हैं, वो work हम if-else से कर सकते हैं बट यह है कि आपका if और else के अंदर कोई foundation नहीं होता, कोई limit नहीं होता आप if के अंदर एक statement लिखना है दो लिखना है, तीन लिखना है, 100 statements लिखना है वो आप लिख सकते हैं वस ternary के अंदर limitation यह है कि ternary के अंदर हम एक single statement ही दे सकते हैं इसलिए programming world के अंदर ternary operator बहुत rare यूज़ किया जाता है 90% case में अपन क्या यूज़ करते हैं if else ही यूज़ करते है तीसरा scenario यह आपका normal program के लिए हो गया कि आप simple if और else मलब यह एक label की condition है तो एक ही condition है कि यह condition हो गया true तो आप if लगा दो false हो गया तो else लगा दो अब जब आपको एक से ज़्यादा conditions कभी कभी होते हैं यह conditions भी true हो सकती है यह conditions भी true हो सकती है जहां पर आपको एक से ज़्यादा conditions को manipulate करना है वहाँ पर if else क्या हो जाता है false हो जाता है if else आपका वहाँ पर if else का use वहाँ पर आपको नहीं करना है उसके लिए आपको if else का एक modified form है है if else ही लेकिन उसको modify करके nested if else के form में आप use कर सकते हो nested if else nested का मतलब ही होता है कि we will write more than one if else using nested sequence इसके लिए आपको nested sequence यूज़ करना nested मतलब होता है एक के अंदर दूसरा एक block label statement के अंदर यदि आप कोई दूसरा block label statement लिखते हैं उसे क्या बोलता है nested बोलता है जैसे आपका if एक block label statement है तो if के अंदर यदि आप if else लिखते हैं या else के अंदर आप if else लिखते हैं उसे क्या बोलता है nested बोलता है जैसे for example मैंने यहाँ लिखा if condition कि अपने कहा यहां पर इस कंडिशन के बाद मुल्ब इस कंडिशन के टू होने के बाद आपको और कंडिशन देने कि आप इसको किसे मैंज सकती हो साथ उन्हें स्ट्रेट्स.'2 यहां पर फिर personally के आंजffiti do चलता जाएगा इफ के अंदर इफ इल्स और जो आपका इल्स पार्ट है इसको भी आपको इग्णोर नहीं करना है बहुत परे लोग ऐसा होता है कि एक इफ बना करके आपने श्रेट का मतलब यह नहीं कि आपको सिर्फ के अंदर ही लिखना है नीचे जो आपका इल्स अंदर जो आपका इफ है उसके अंदर भी इत और और वाली सफ उसके लिए आपको जाना पड़ेगा else में जाना पड़ेगा और else के अंदर भी हमें क्या लिखना है if else लिखना है आपको कहीं पर और requirement पढ़ जाती है इस if के अंदर भी आप if else लिख सकते हो और इस else के अंदर भी आप if else लिख सकते हो तो nested का मतलब क्या होता है एक if else के अंदर दूसरा if else दूसरे e-fails के अंदर फिर e-fails यदि आप ऐसा sequence देते जाते हो उसे अपन क्या बोलते हैं? nested बोलते हैं nested block हम तभी बनाते हैं जब हमें without logical operator यदि आपको बिना logical operators के कोई भी program को solve करना है logical operator समझते हो and operator के बिना और operator के बिना यदि आपको कोई भी program यदि आपको solve करना है तो आप nested में जा सकते हो इसमें आप note करके लिख सकते हो it is used to create program without using logical operator यदि आपको कोई भी program में ऐसा बोला गया है कि आपको इसके अंदर logical operator यउज नहीं करना है and operator या और operator का बिना यूज किये हुए आपको किसी भी program को यदि आपको बनाना है तो ऐसे programs के लिए अपन क्या यूज कर सकते है nested if else use कर सकते है nested if else use कर सकते है तो मुझा अब इसका scenario यह यह है if के अंदर आपने कहा दे दिया condition फिर यहाँ पे if else और else else के अंदर if condition फिर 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 जैसे मैं एक program आपको example देता हूँ जैसे मुझे एक program बनाना है write a program to check greatest number without using logical operator आपको ऐसा program दिया गया है कि आपको greatest number का program बनाना है और उस greatest number के program में कहीं पर भी आपको logical operator नहीं लगाना है कहीं पर भी आपका and operator नहीं आना चाहिए तो इस प्रोग्राम को ज़िए आपको बनाना है तो आप इस program को nested if else के थूर बना सकते हैं कैसे बना सकते हैं nested if else के थूर बना सकते हैं करने आप रिस्टिक्षन क्या दिया है कि हमें लोगी कल लगा ना है हमें एंड उपरीटर के युज नहीं करना है तो देख़ो इस प्रोग्राम को कैसे बना आ कि सिंपल अपन प्रोग्राम बनाने के लिए लिए अब Last बना रहे है अपने एक Class बनाया Class का नाम देदिया मwayने greatest जा growing 네 में यहाँ पर मैंने तीन अज़रिबल ले लिया इंट एई ले लिया इंड ले लिया और ही ले यूजर से दी आपको input लेना है तो हमने बताया था आपको कि import java.util.scanner यूज़ करेंगे यहाँ पर java क्या है आपका java is the base package, util क्या है, util एक sub package है और scanner क्या है, scanner एक class है, ठीक है, क्योंकि आपको यह पता होना चाहिए जिसका काम होता है, users के input को manage करना यूजर से आप जब भी आप कोई keyboard से कोई input लेते हैं, तो उस input को manage करने का काम किसका होता है scanner का होता है, इसलिए starting में ही मैंने सबसे पहले scanner का एक object बना लिया scanner sc equals to new scanner और यहाँ पर दे दिया system.in इसके पहले के session में मैंने आपको बहुत detail में यह सी जह बताया था कि what is scanner scanner का क्या काम होता है, scanner कैसे work करता है void यहाँ पर calculate greater मैंने क्या बना है यहाँ यहाँ वाइड कैल्कुलेट ग्रेटर के अंदर मैंने यहाँ पे सबसे पहले system.out.println क्योंकि मुझे क्या करना है, users input लेना है मैंने यहाँ ले लिया system.out.println यहाँ पर आगया, यहाँ पर आगया, b.quastu, sc.next, int फिर मुझे दूसरा नमबर लगाना है system.out.println मैंने यहाँ पर दिया इंटर, second number यहाँ पर आगया, b.quastu, sc.next, int फिर आगया, इसमें system.out.println यहाँ पर आगया, enter, third number ठीक, मैंने तीनों numbers क्या किया, users input कर दिया sc.next, int अब इस प्रोग्राम को मुझे without logical operator से भी बनाना है सबसे पहले मैंने a, greater than b कर दिया इसके दोनों पार्ट को समझना a, greater than b और यहाँ पेस का else भी मैंने बना दिया क्योंकि यदि a greater than b नहीं हुआ, तो कहाँ पर जाएगा वो else में जाएगा यहाँ पर इस if a greater than b इसके अंदर मैंने एक condition दे दिया a greater than c अब आपको पता होना चीए कि इसके अंदर इस एक ही statement होता है तो आपको bracket लगाने की जुरूरत नहीं है ठीक है, programming में भी आपको यह चीज़ ध्यान रखना है कि आपको जहाँ पर जिस चीज़ की requirement है वही आपको use करना है यदि आपने यहाँ पर bracket लगा दिया अगर देंसी तब भी program चलेगा लेकिन इससे क्या होगा? अननेसेसरी आपके program का processing क्या होगा बढ़ जाएगी तो इससे better thing यह है कि जहाँ पर आपको जिस चीज़ की आवश्यक्ता है वहाँ पर उस चीज़ का आपको utilization करना है ठीक है? C is greater जैसे कोई भी सामान आप जाते हो market में तो 5 रूपे में मिलता है तो आप उसके लिए 10 रूपे नहीं देते हो 5 रूपे ही देते हो ना? बस programming के अंदर भी आपको यही करना है programming के अंदर आपको जहाँ पर जिस टाइप के symbols के requirement है unnecessary things आपको use नहीं करना है तो यहाँ पर मैंने A को B से compare किया फिर इसके बाद A को C से compare किया आपको पता है यदि A B से भी बड़ा हो गया और A C से भी करती है यदि A B से बड़ा होगा तभी वो इस block के अंदर जाएगा ठीक है यदि यदि इस block के अंदर गया A greater than B है और A greater than C है तो इस case में क्या जाएगा? A greatest हो जाएगा और नहीं हुआ तो क्या जाएगा? C greatest होगा अब ऐसा input यूजर ने दिया जहाँ पर A greater than B नहीं हुआ यदि नहीं हुआ तो कहां आएगा? वो else में आएगा आपको पता है कि यदि A condition false होती है तो कहां जाता है? वो else में जाता है else में जाने के बाद A greater than B तो नहीं हुआ अब A greater than B नहीं हुआ मतलब A तो बड़ा हो नहीं सकता A बाहर हो गया अब comparison list में कौन कौन से है? B और C तो आपको यहाँ पर programming में क्या लिखना पड़ेगा? B greater than C यहाँ पर आप लिख सकते हो system.out.println क्या लिख सकते है? system.out.println B is greatest हम इसको क्या कर सकते है? B is greatest manage कर सकते है और else system.out.println और यहाँ पर क्या जाएगा C is greatest scanner जो हमने लिया है वो run time में input के लिए ही लिया है तेक है इसलिए पहले आपने देखा होगा program के अंदर हमने पहले user से पूछा है कि भही A की value enter करो B की value enter करो और C की value enter करो यह जो हमने code लिखा है उसके अंदर run time में input लेने के लिए लिखा है ठीक है? users ने suppose that A में दे दिया 10 B में दे दिया 20 और C में दे दिया 30 तो क्या चेक करोगे? 10 greater than 20 10 greater than 20 मुलब condition क्या हो गई? false हो गई condition false हो गई कहाँ पर आएगा? यहाँ आएगा यहाँ चेक क्या 20 greater than 30 condition क्या है? false हो गई जाएगा? C is greatest जाएगा तो जब भी आप कोई प्रोग्राम बनाओ तो देखो प्रोग्राम सीखने के दो तरीके हैं पहले तो आपके पास presence होना चीए practically उसको चलाने के लिए ज़िए आप जब तक किसी प्रोग्राम को practically नहीं चलाते हो तो programming कभी नहीं सीख सकते हैं और दूसरा प्लसमेंट यह है कि प्रोग्राम को आप dry run करो, dry run in the sense कि आप प्रोग्राम को एक एक चला करके देखो कि जैसे मैंने int a, b, c दे दिया तो आपके दिमाग प्याना चीए कि int a, b, c दे दिया मतलब stack memory के अंदर a, b और c इन तीनों के लिए क्या हो जाएगा values आपकी allocate हो जाएगी कौन सी values allocate हो जाएगी? जो values आप users से ले रहे हो इसके बाद आपको यहाँ पर dry run करो जो values आपने users ने दिया उसको आप चला करके देखो कि a में क्या value है, b में क्या value है greater than operator क्या return करता है आपको यह पता होना चीए greater than operator क्या return करता है true और false return करता है यदि अपन a greater than b होगा तो क्या return करेगा true और if में यदि true आ गया तो यह statement अंदर जाएगा और यदि यहां पर यदि false आ गया क्योंकि if को a greater than b से मतलब नहीं होता if को मतलब किस से होता है true और false से मतलब होता है तो जो आपका a greater than b आप लिखते होना यह क्या return करता है true return करता है या कि false return करता है यदि suppose इर इसने false return किया तो कहां पर जाओगे आप else में जाओगे और यदि इसने true return किया तो कहां पर जाओगे आप if में जाओगे ठीके ध्यान रखना कि जितने भी greater than operator होते हैं ये सब true और false return करते हैं जितने भी conditional operator है जाए वो greater than हो जाए वो less than हो इनके अंदर का आप मुझे इस प्रोग्राम को चलाना है जैसे मैंने आपको पहले ही बोला था कि आपको प्रोफेशनली यह दिये प्रक्टिस करनी है जावा कि तो आप दो अलग-अलग class से बना कर करो जिससे आप actual java सीख सकते हैं आपने एक ही class यह public static void main के अंदर ही पूरा प्रोग्राम लिख दिया तो कभी भी आप actual java नहीं सीख सकते हैं actual java का मतलब यह होता है कि you should create the object and write the program यहाँ पर आगया public static void main यहाँ पर क्या जाएगा string args args मतलब string arguments इसके बाद यहाँ पर हम क्या करेंगे greater example greater example greater example is the class तो मैंने यहाँ पर greater example obj equals to new greater example के क्या बनाया एक object बनाया और इसके बाद मैंने यहाँ लिख दिया obj dot obj dot क्या नाम से है यह calculate greater यहाँ पर मैंने लिख दिया obj dot calculate greater इसके क्या हो जाएगा यह greater number का जो program है आपका वो execute हो जाएगा अब इस program को save करो क्योंकि अभी तक यह java file में नहीं है अब इसको हमें java file में convert करने के लिए करना पड़ेगा इसको dot java file में save करना पड़ेगा ठीक हम यहाँ पर गए java prg के अंदर गए इसको किसमें manage करना पड़ेगा आपका जो main class का ना में क्या है greater main.java correct अब यहाँ पर cmd में गए d drive cd java prg java c greater main.java java ठीक है यह cannot find symbol करके इसमें आया क्योंकि अपना program का नाम greatest करके है greatest example हमें यहाँ पर कहा देना पड़ेगा इसका नाम greatest example देना पड़ेगा ठीक है क्योंकि यहाँ पर जिस नाम से आपका class का नाम होता है उसी नाम से हम क्या करते है object create करते है ठीक है object की memory कहाँ पर allocate होती है heap के अंदर allocate होती है और यहाँ पर जो अपना program के methods का नाम है calculate greater देखो तब calculate यह पूरा case sensitive होता है ध्यान रखना यह errors जो होते है ना इनसे भी आप identify कर सकते है errors भी समझो error cannot find symbol क्योंकि यहाँ पर अपनने c क्या दिया है capital में दिया है तो आपको इस c को क्या करना पड़ेगा small करना पड़ेगा क्योंकि मैंने आपको बताया था कि Java के अंदर जो methods होते हैं उनको हम camel case में लिखते हैं तो error आने से आपको घवराना नहीं है जो भी आपका error सारा देखो Java में आपको बीद पेसे आपको इस एर्र को रेक्टिफाय करना है अब यहां पर क्या हैगा greater mean क्योंकि देखो प्रोग्रामिंग यदि आप करोगे तो आपको errors आएगा ही यह दे दिया है 12 23 45 इसका मतलब क्या है इसका मतलब क्या है इसको चला के देख लो 12 23 45 दिया A की value कितनी है B की value कितनी है 23 C की value कितनी है 45 हमने यहां पर dry run किया 12 23 23 कंडिशन क्या है true है कि false है यह कंडिशन क्या हो गई false हो गई ठीक है जैसे false हो गई हम यहां पर आए 23 greater than 45 अब यह कंडिशन क्या है false है इसकेस में क्या आगया C is greatest है आपको दूसरे number के तरू दूसरे number के तरू आपको चेक कने से मेंने देती है यहां पर 100 2 और 30 इस case में क्या है यहां पर 100 greater than 2 condition क्या है true है फिर 100 greater than 30 condition 2 है क्या आपके is greatest है इस तरीके से program मतलब dry run का मतलब यह है जो values users दे रहा है उस values को आपको उस variable में रख करके और एक एक करके आपको चला करके देखना है कि आपका program का conditionally आप पहले copy में भी चला के देख सकते हो क्योंकि आप copy में दी इसको dry run करके देखोगे तो आपको चीजें और ज्यादा क्या होगी आपको प्रोग्राम को आपको dry run नहीं करते हो तो प्रोग्राम आप कभी भी नहीं समझ सकते हो ठीक है तो प्रोग्राम समझने का एक ही तरीका है कि you should dry run the program आपको प्रोग्राम को क्या करना होगा dry run करना होगा फिर उसके बाद उसको execute करना हो इतना clear हो गया समझ में आ गया इसके बाद अब इस program को इस program में आप देख सकते हो कहीं पर भी मैंने logical operator का use नहीं किया I have not used logical operators in any places ठीक है अब इसके बाद necessary fails का एक limitation भी है क्या limitation है कि जलो ठीक है यह program तभी आपका three level में था ठीक है तीन नंबर्स में था ठीक है इसका लिख लो limitation of nested fails it has complex syntax structure it has complex syntax structure for large program जो आपके बहुत बड़े program होते हैं या बहुत सारे conditions से दी हैं तो इसके अंदर जो इसका structure होता है वो बहुत ज़्यादा क्या हो जाता है complex हो जाता है यह से अभी आपका तीन नंबर में से greatest है यदि मैं आपको चार नंबर में से greater max नंबर निकालने की बात करो या 5 नंबर में से यदि मैं आपको max नंबर निकालने की बात करो और यदि मैं बोलू नेस्टे डिफेल्स से आप बनाईए यह प्रोग्राम आपके लिए बहुत ज्यादा यह बात को रहें तो आपके लाटर को लाटर इफेल्स को बाताई गया क्याॉट को का इचाल है इस वीम डिफाय कर दिया गया कि इसमें करेगा इस स्टेट्मेंट विल वर्क स्टेपाइब से वैन वन कंडिशन विल टू दैने डिक्जिक्यूट अधरवाइब इट विल शिप्ट टू नेक्स्ट ब्लॉक उसके बाद वो नेक्स्ट ब्लॉक में इस सिप्ट हो जाएगा इएंगे एफ के लिख के अंदर अपन क्या दरेंगे काडिशन उसके बाद काडिजेंगे अपन इस स्टीट्मेंट एफिर यहां यहां पर condition, फिर यहां पर statement, और फिर last me कहा देंगे यहां पर else, फिर यहां पर statement, यहां पर कहा रहेगा अपना if रहेगा, if के अंदर कहा रहेगा condition रहेगा, इसके बाद कहा रहेगा इसके बाद कहा रहेगा, फिर यहां पर else if रहेगा, फिर condition रहेगा, फिर statement रहेगा, और फि इसलिए इसको क्या बोलते हैं अपन लैडर बोलते हैं लैडर मतलब यह step by step चलता है पहला step फिर दूसरा step फिर आखरी step में चलेगा प्रोग्राम को मुझे किसके थुरू convert करता हूं सेम प्रोग्राम है write a program to calculate greatest number using ladder refills इसी प्रोग्राम के दिए मुझे ladder refills के थुरू क्या करना है बनाना है देखो programs कितना आसान हो जाएगा और इसके steps क्या हो जाएगे बहुत कम हो जाएगे ladder में आप logical operators use कर सके यह दोनों statement जो अलग-अलग statement से उसको हमने क्या किया एक ही statement में convert कर दिया ठीक है इसके बाद जो else if वाला statement था इसको अपन ने उठाया यहाँ पर और इसको else और if को एक साथ करके इसको एक ही line के अंदर manipulate कर दिया ठीक है जैसे यह अभी अलग-अलग line में थे हमने क्या किया इस लोनों statements को एक साथ manage कर दिया पहले क्या हो गया यह if हो गया फिर क्या हो गया else if हो गया और last मे क्या गया इसके अंदर else आ गया तो यहाँ पर हमने a greater than b और दूसरा condition दे दिया a greater than c यदि a b के से बढ़ा है और यदि a c से बढ़ा है क्या हो जाएगा a is greatest हो जाएगा नहीं तो यदि इसके अंदर b greater than c b को c से compare किया है तो क्या आजाएगा आपका b greatest हो जाएगा और यदि नहीं हुआ तो क्या जाएगा आपका c greatest हो जाएगा इस प्रोग्राम को हम बहुत सिंपल हुए में किस्ते बना सकते हैं we can create मुलब आपने देखा होगा कि nested के अंदर इसका जो ब्लॉक लेबल स्टेट्मेंट है थोड़ा सा complex था इस ब्लॉक लेबल स्टेट्मेंट को हमने सिर्फ तीन लाइन के अंदर manage कर दिया कि पहले a को b से compare कर लिया और a को c से कर लिया यदि यह दोनों condition true हो जाती है तो यह हो जाएगा यदि नहीं हुआ तो a सीदी से बात है बाहर हो जाएगा फिर comparison list में क्या क्या होगा जाएगा यह दि यह भी नहीं हुआ बचा क्या लास्ट में सीग्रेट इस तरीके से इस प्रोग्राम को लैडर इफ हेल्स के थुरू बहुत आसानी से बना सकते हैं बहुत ज्यादा complex लोजिक से एक से ज्यादा conditions है यह बहुत ज्यादा conditional statements है तो वहाँ पर आप लैडर इफ का यूज कर सकते है या healthy statement का यूज कर सकते है फिर आपका आता है last जो आपका type है that is called multiple if statement क्या बोलते है इसको multiple if statement multiple if statement मतलब एक से ज्यादा if statement it will use when we want to display multiple condition with multiple results के साथ multiple results की जरूरत है तो ऐसे cases में अपन क्या यूज करेंगे multiple if statement यूज करेंगे यहाँ पर क्या रहेगा if condition यहाँ पर if देना रहेगा if के अंदर पन क्या देंगे condition फिर यहाँ पर statements फिर यहाँ इप देंगे if के अंदर क्या रहेगा condition फिर यहाँ statements इस तरीके साम इसको manage करेंगे यहाँ पर क्या आया फिर क्या आया condition आया फिर इसके बाद अपन ने क्या दिया statements दिया फिर if आया फिर condition फिर यहाँ पर statement फिर if आया फिर condition फिर इसके अंदर statement इसे क्या बोनेंगे अपन multiple इप स्टेप्मेंट जैसे फॉर एक जांपल में एक प्रोग्राम किसलों आपको समझाता हूं जैसे में एक प्रोग्राम बनाना है राइट प्रोग्राम तो चेक डिविजिबिलिटी आप नमबर that number is divisible by 3, 5 and 9 in all Combination ठीक है मालब मुझे कोई भी नमबर कोダिवेजिबिलिटी चेक करना है कि वह नमबर डिवाइट हो रहा है कि नहीं हो रहा है किस से डिवाइट हो रहा है थ्री से हो रहा है, फाइफ से रहा है, नाइन से हो रहा है, ढडिग्रीज हो रहा है यदि मुझे इसको क्या करना है चेक करना है इस case में मैं क्या करूँगा उसके लिए मुझे multiple if का यूज करना पड़ेगा क्योंकि आपको प्रोग्राम ऐसा दिया गया है जैसे मैं एंटर करता हूँ 45 तो यदि वो तीनों से डिवाइड है तो तीनों से आना चाहिए यदि कोई नंबर मैंने ऐसा एंटर किया कि सिर्फ दो से डिवाइड है तो क्या आना चाहिए तीन और पास से डिवाइड है यदि एक से डिवाइड है तो क्या आना चाहिए एक से डिवाइड है तो यदि आपको ऐसा प्रोग्राम बनाना है जहाँ पर multiple conditions with multiple results जैसे अभी तक क्या हो रहा है आप नेश्टेट से बनाते हो condition तो multiple होते हैं लेकिन रिजल्ट एक ही रहता है लेकिन कभी-कभी आपको ऐसी requirement हो जाते है जैसे आप Flipkart या Amazon इनके अंदर जाते हो तो आपको बहुत सारे combination से data filter हो किया जाता है आप प्राइजिंग से भी फिल्टर कर लेते हो प्राइजिंग के साथ आपने brand select किया तो प्राइजिंग और brand दोनों के combination से क्या होगा आपका data दिख जाएगा ठीक है इसके बाद प्राइजिंग brand और उसके बाद आपको color यदि इन तीनों को आपने select किया तो प्राइजिंग brand और color इन तीनों के combination से भी data आपको क्या हो ज तो आप ब्रांड वाइन्य यदि आपने दो भ्रांड इजित गर्लि Haut Social तीनों भ्रांड का डेटा दिख जाता है तो क्या है यह जाविन इस प्रोगराम को कैसे बाएइक प्रोग्राम अपमने लेते हैं जिसको थैनमा थिzhलिए जिटात nodig ही है जो भी प्रोग्राम आप बनाओगे यह आपको यूजर से इंपुट लेना है तो आपको इसको लिखना पड़े चेक दिवीजिन मैंने आप ले लिया इंट नम स्कैनर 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 और यहां पर क्या जाएगा सिस्टिम डॉट इन वाइड चेक मैंने मैंटर्स का नाम के दिया चेक दे दिया अपर यहां पर मैंने कंदिशन दिया इन नम मॉडूस तु बाइड नाम स्कैनर्स का दिया बराबर 0, system.out.println, divisible by, 3, किसे divisible लगी है, किसे divisible है, बराबर 0, system.out.println, यहां पर जाएगा, divisible by, 5, फिर मने जाएगा, if num.out.println, यहां पर आएगा, system.out.println, and after that divisible by, 9, तो मैंने यहां पर तीनो दिविजिन को इंप्लिमेंट कर लिया, आपर बिजनेस कोड है, यहां पर क्लास बनाया है, एक लग से, division main, after that public, static void main, string args, and now I can create the object, अब मैंने object बनाया, क्या ना मैं मैं क्लास का चेक्ट दिविजिन, check division, obj equals to new check division, and here I will write obj dot, what is the method's name, method's name is the check, I can call it, now I will save, किसे save किया, मैंने, du main dot java, I have saved du main dot java, now I will write javac du main dot java, इसको मैंने compile किया, after that execute this program, div main, enter number, मैंने दिया, 56, कुछ भी नहीं है, ठीक है, क्योंकि मुझे मैंने प्रोग्राम में क्या दिया, मुझे check divisibility, check करना है, मुझे ये check नहीं करना है, कि divisional है कि नहीं, अब मैंने या पे दिया 5, फाइब सिर्स हाइब से divide हो रहा है, divisional वाइब 5 है, मैंने दिया 15, divial wire 3 और divial wire 5, मैंने दिया 45, इस प्रोग्राम के दिया आप ड्रायरन करोगे, तो सबसे पहले जैसे आपने 45 दिया, तो number में क्या assign हो गया, 45 असाइन हो गया, फिर ये जाकर चेक करता है, को modulus और slash, इन में difference है, ति मैं या पे slash लगा देता हूँ, इससे आपका result आता है, और modulus से क्या आता है, remainder आता है, तो मुझे किसको evaluate करना है, remainder को evaluate करना है, ठीक है, क्योंकि remainder से ही मैं check कर सकता हूँ, इससे आपका divisibility check नहीं होती है, इससे आपको result चेक होती है, इतलिए modulus operator आपका remainder के लिए, क्योंकि जिसका remainder 0 है, मतलब वह ही divisible है, remainder यह जीरो नहीं आया, their meaning is that it is not divisible, यह divisible नहीं है, तो फ़हले मैंने इसको 3 से divide करके देख लिया, फिर 5 से divide करके देख लिया, फिर 9 से divide करके देख लिया, यह 3 से किया, डिविजल वाय 3 हो गया, 5 से किया, डिविजल वाय 5 और 9 से किया, डिविजल वाय 9 हो गया Now I can compile and execute this program इसके बाद मैंने इस program को पहले compile किया और compile करने के बाद मैंने इस program को execute जैसे मैंने दे दिया 20 20 क्या है आपका, सिर्फ किस से डिविजल है? 5 से जब भी आपको project के अंदर या कोई real time domain के अंदर आपको ऐसी requirement होगी कि आपको multiple conditions लगाने है with multiple results देने हैं तो वहाँ पर आप इसका use भी कर सकते है correct simple if, ठीक है, प्रोग्राम this can be created by simple if easily यसे program क्या है? write a program to increase salary of employee with 500 if entered salary is less than 10,000 अब यदि उसकी salary 10,000 रुप से कम है, तो 500 रुपे क्या करना है उसमें increment करना है, otherwise same salary will be displayed otherwise same salary will be displayed नहीं तो जो salary है, वही salary क्या होगी? display, otherwise same salary will be displayed तो यदि आपको यह program बनाना है, इस program को हम कैसे बनाएंगे? देखो कर में में आपशें, बनाएंगे, रुप में आपको सा॥ possiamo कीन कर हम में क dł मर Moss contrib प्रोग्राम समझ में आ गया यह जी सेलरी 10,000 से कम है तो 500 का क्या होगा उसका इंक्रिमेंट होगा अधरवाइस सेम सेलरी प्रिंट होगी यहां पर हमने ले लिया सेलर के लिया हमने से एक वरिबल दे लिया हमने यहां पर कर दो के लिए फिर यहां पर आ जायगा श्याय किश्कर इंस जाय प्रिंट प्रिंट अटैलरी तो प्रिंट अले यहां पर दूस्ट यहीए को इसे प्रोग्राम आप बना है इसका मलब यह पता है ना कि यह आप इपके अपन ब्रेकट नहीं लगाते तो इतने स्टेट्मेंट को लेता है तिर्फ एक ही स्टेट्मेंट लेता है ऐसे प्रोग्राम को आप Supreme If के तुरू बना है इक इसे एक मेंपल या इसे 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 म्याक को आप now I can manage salary can see obj equals to new salary obj dot now I can write called the cellman now I will see you this program amaze program go see over time salary mean dot salary mean dot java c salary mean dot now I can compile this program java salary mean dot now I have to do something else I can do something else I can do something else I can do it 8,000 कितने कर दिया 8,500 तो इस टाइप आप प्रोग्राम इस तरीके के प्रोग्राम्स हम इस से बना सकते हैं करेक्ट स्वाज में आ गया इसको आप नोट कर लो ठीक आप मैं कुछ असाइन्मेंट दे रहा हूं देखो Assignment of Conditional Statement first write a program to check mobile and consonant without using logical operator ये निदा समझ जाओ, विदाओ दिजए लोगीज लागीज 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 न मतलब nested से भी बनाना है और यदी किसी से बन सकतर उससे बना सकतर तर से बना सकतर दस बना सकतर write a program to calculate आपको चार अलग अलग करेक्टर से उसको आपको निकालना है इसके लिए यूजिंग नेस्टेट आपको इसमें नेस्टेट का यूज़ करना है तीसरा राइट प्रोग्राम तो क्रियेट मार्क शीट आपको इस्टुडेंट इसके लिए आपको ये कंडिशन फॉलोग करना है पहला ओल सब्जेक्ट मार्क मस्ट भी जीरो तु हंड़े जितने भी सब्जेक्ट के मार्क साब असाइन करोगे पहले आप इंपुट कर लेना उसके बाद कंडिशन चेक कर लेना कि वह जीरो से हंड़ेट के बीच में है कि नहीं है दूसरा इफ वनली वन सब्जेक्ट मार्क इस लेस दन थर्टी द्री थैं स्टुडेंट विल सब्लिमेंटरी अंडिस्प्लेइंटरी सब्जेक्ट में और सब्लिमेंटरी सब्जेक्ट का नाम भी आपको देखना है हुआ है बाइस थки्ग रीवल्यली आनिसलिन क महसे सब्जेक्ट में उड क्ख है ठीसरा इफ सब्सके सब्जेक्ट मॉर्च तरहुटंध पर सब्जेक्ट के सब्ला फर्द्ली थे टैस्टूद यह और और इसके बाद आपको फेल सब्जेक्ट की नेम भी इस प्रिपल सब्जेक्ट मांक इस एवाओ 33 इसमें भी सब्जेक्ट ने सबके मांक 33 से जादा है इस्तुदेंट नेयर जिस्तुए और सुझेटर्स प्रिपलि के अश्यकिया इस प्राद के np. प्रेश помरी ओस्तुए कि अधिलो के ऊदेक्ट लिए। if only one subject mark is less than 28 then student can be passed by five bonus marks 5 bonus marks के सुभी student क्या हो सकता है पास भी हो सकता है ठीक है डिस्प्लेइ ग्रेस मार्क्स ये बोनस ग्रेस और बोनस मार्क्स ग्रेस और बोनस एक ही बाद सब्जेक्ट का नाम भी आपको कितने हो गया है पांच प्रोग्राम से इन तीनों प्रोग्राम को आपको बनाएं ठीक है ये जो प्रोग्राम से इसमें सभी टाइप की कंडिशन आपके सामने लगें सरो आपके सो ऑदर कर बोनस और लगें